नमस्कार दोस्तों दोस्तों जैसा आप जानते हैं 1 अगस्त 2022 से इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया ने वोटर कार्ड से रिलेटेड सारे फॉर्म में चेंजेस किए हैं, यहाँ तक कि कुछ फॉर्म्स को बंद भी कर दिए हैं। तो दोस्तों आज हम बात करेंगे, अगर आप Overseas voter हैं यानी प्रवासी भारतीय हैं तो आप वोटर आईडी कार्ड के लिए रजिस्ट्रेशन कैसे कर सकते हैं और इसकी क्या प्रक्रिया है। तो दोस्तों अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें ताकि ऐसी ही ढेर सारी जानकारियाँ आप तक पहुँचती रहे। अगर आपको वोटर आईडी कार्ड के लिए नया रजिस्ट्रेशन करना है तो इसके लिए आपको राष्ट्रीय मतदाता सेवा पोर्टल के आधिकारिक वेबसाइट www.nvsp.in पर आना होगा। इस वेबसाइट का लिंक मैंने वीडियो के डिस्क्रिप्शन में भी दे दिया है। उस लिंक पर आप क्लिक करके इस वेबसाइट पर आ सकते हैं और पेज पर आने के बाद सबसे पहले आपको लॉगिन और रजिस्टर पर क्लिक करना है। उसके बाद लॉगिन पेज खुलेगा। यहाँ पर आपको यूज़र नेम फिल करना है और यहाँ पर आपको पासवर्ड फिल करना है। उसके बाद यहाँ पर आपको कैप्चा फिल करना है और कैप्चा फिल करने के बाद आपको लॉगिन पर क्लिक करना है। अगर आपका इस वेबसाइट पर अकाउंट नहीं बना हुआ है तो आपको इस लिंक पर क्लिक करके पहले रजिस्टर करना होगा। रजिस्टर करने के बाद आपको यूज़र नेम और पासवर्ड मिल जाएगा, उसे यहाँ पर फिल करके आप लॉगिन कर सकते हैं। तो दोस्तों हम लॉगिन करते हैं। लॉगिन करने के बाद आपको register as a overseas elector और वोटर पर क्लिक करना है। अब यहाँ पर आप देख सकते हैं कि जो प्रवासी मतदाता है यानी ओवरसीज़ इलेक्टर है उनके लिए फॉर्म सिक्स ए यूज़ होता है। तो फॉर्म सिक्स ए पर क्लिक करना है और पूछे जाने वाले डिटेल को फिल करना है। यहाँ पर आप अपना लैंग्वेज सेलेक्ट कर सकते हैं जिस लैंग्वेज में आप फॉर्म भरना चाहते हैं। अब यहाँ पर आपको अपना स्टेट सेलेक्ट करना होगा जहाँ से आप बिलोंग करते हैं। उसके बाद आपको अपना डिस्ट्रिक्ट सेलेक्ट करना होगा और यहाँ पर आपको अपनी असेंबली सेलेक्ट करनी होगी। इसे सेलेक्ट करने के बाद यहाँ पर आपको अपना नाम फिल करना है, यहाँ पर आपको सरनेम फिल करना है और यहाँ पर अपने रिलेटिव का नाम फिल करना है और यहाँ पर आपको रिलेटिव का सरनेम फिल करना है। इसके बाद आपको रिलेशन टाइप सेलेक्ट करना है जिनका डिटेल आपने फिल किया है एज ए रिलेटिव। उसके बाद आपको यहाँ पर अपना डेट ऑफ बर्थ फिल करना है। डेट ऑफ बर्थ फिल करने के बाद आपको प्लेस ऑफ बर्थ का डिटेल देना है कि आपका जन्म कहाँ हुआ है। जहाँ आपका जन्म हुआ है वह स्टेट सेलेक्ट करेंगे। उसके बाद वह डिस्ट्रिक्ट सेलेक्ट करेंगे और यहाँ पर आप अपने विलेज और टाउन का डिटेल देंगे जहाँ पर आपका जन्म हुआ है। उसके बाद आपको अपना जेंडर सेलेक्ट करना है और यहाँ पर आपको ईमेल आईडी फिल करना है और यहाँ पर आपको मोबाइल नंबर फिल करना है। अब आपको ऑर्डिनरी रेसिडेंस का डिटेल देना है जो इंडिया में है और वही एड्रेस आपका पासपोर्ट में होना चाहिए। यहाँ पर आपको हाउस नंबर फिल करना है, यहाँ पर आपको लोकेलिटी फिल करना है, यहाँ पर आपको अपना विलेज या टाउन फिल करना है, यहाँ पर आपको पोस्ट ऑफिस और पिन कोड फिल करना है। उसके बाद आपको अपना पासपोर्ट का डिटेल देना है, यहाँ पर पासपोर्ट नंबर देना है। उसके बाद उस प्लेस का डिटेल देना है जहां से आपका पासपोर्ट इशू हुआ था। उसके बाद इशू होने का डेट देना है और एक्सपायरिटी का डेट देना है। इसे देने के बाद आपको अपने वीज़ा का डिटेल फिल करना है। यहाँ पर आपको अपना वीज़ा नंबर देना है। यहाँ पर आपको टाइप ऑफ वीज़ा देना है कि आपकी वीज़ा सिंगल एंट्री है या मल्टीपल एंट्री वाली है या टूरिस्ट वीज़ा है या वर्क वीज़ा है। वीज़ा का टाइप फिल करने के बाद आपको वीज़ा इशू होने की डेट फिल करनी है और आपको यहाँ पर एक्सपायरिटी डेट इशू करनी है जो वीज़ा की है। उसके बाद इशूइंग अथॉरिटी का नाम यहाँ पर फिल करना है। इसे फिल करने के बाद आपको नीचे आना है। यहाँ पर आपको रीजन फिल करना है कि आप अपने ऑर्डिनरी रेसिडेंस पर क्यों नहीं रह रहे हैं। अगर आप एम्प्लॉयमेंट के लिए बाहर गए हैं तो आप एम्प्लॉयमेंट को सिलेक्ट करेंगे। अगर आप पढ़ाई के लिए गए हैं तो एजुकेशन पर सिलेक्ट करेंगे। किसी और रीजन से हैं तो आप अदर सेलेक्ट करेंगे। और यहाँ पर आपको वह डेट फिल करना है जब से आप अपने ऑर्डिनरी रेसिडेंस पर नहीं रह रहे हैं। अब आपको यहाँ पर फुल रेसिडेंशियल एड्रेस डिटेल देना है जो आउटसाइड इंडिया का है, चाहे आप जिस कंट्री में भी रह रहे हैं वहाँ का डिटेल यहाँ पर फिल करना है। यहाँ पर आपको हाउस नंबर या डोर नंबर फिल करना है और इसके बाद यहाँ पर लोकेलिटी फिल करनी है, टाउन फिल करना है, स्टेट फिल करना है और कंट्री फिल करना है। उसके बाद जिप कोड फिल करना है। उसके बाद यहाँ आपको नीचे आना है। यहाँ पर क्लिक करके आपको अपना फोटो अपलोड करना है और यहाँ पर क्लिक करके आपको अपना पासपोर्ट अपलोड करना है। पासपोर्ट अपलोड करने के बाद आपको नीचे आना है, इस ऑप्शन पर क्लिक करना है अगर आपको फ्रेश रजिस्ट्रेशन कराना है। अगर आपका नाम ऑलरेडी वोटर लिस्ट में है और अपना नाम डिलीट करवाना चाहते हैं तो आप सेकंड ऑप्शन को सिलेक्ट करेंगे। उसके बाद आपको यहाँ पर प्लेस फिल करना है और यहाँ पर कैप्चा फिल करना है। कैप्चा फिल करने के बाद आपको सबमिट बटन पर क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद एक रेफरेंस आईडी जनरेट होगा, उस रेफरेंस आईडी को संभाल करके रख लेना है जब तक आपका वोटर आईडी कार्ड ना बन जाए, और उस रेफरेंस आईडी को यूज़ करके आप अपने एप्लीकेशन का स्टेटस भी चेक कर सकते हैं। तो दोस्तों, आशा करते हैं कि अब आपको पता चल गया होगा कि अगर आप प्रवासी मतदाता है या Overseas voter हैं तो आप इंडिया में वोटर आईडी कार्ड के लिए रजिस्ट्रेशन कैसे कर सकते हैं और वोटर लिस्ट में आप अपना नाम कैसे इंक्लूड करवा सकते हैं। तो दोस्तों, आपको यह जानकारी कैसी लगी हमें कमेंट में बताएं। अगर आपको यह वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक करें। अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। मिलते हैं एक और नए इंटरेस्टिंग वीडियो के साथ, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।